स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा आठ का विषय गणित का वार्षिक का पेपर, जो कि 80 नंबर का आपका होने वाला है। काफ़ी सारे दिनों से काफ़ी डिमांड आ रही थी कि पेपर लेके आइए, पेपर लेके आइए। हम आपके लिए पेपर की सीरीज़ लेके आएंगे, रोज़ सॉल्व करेंगे हम पेपर, और इनमें से आपको काफ़ी सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल आपका लेटेस्ट जो सिलेबस है उसके मुताबिक बनाया गया है। प्लस जितने भी प्रश्न उन चैप्टरों में से लिए गए हैं, उन अध्याय पाठों में से लिए गए हैं जो आपके सिलेबस में हैं, और जितने मार्क्स के आएंगे एग्ज़ाम में उतने ही मार्क्स के लिए गए हैं। तो चलिए बिना किसी देरी करते हुए हम पेपर शुरू करते हैं। ये पूरा सॉल्व पेपर है ताकि आप आसानी से कर पाएँ। हम जितने भी पेपर लेकर आएंगे आपको सारे सॉल्व करने हैं, क्योंकि बोर्ड में इनमें से काफ़ी सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, तो आप, आपकी प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी और आप अच्छे से अच्छे मार्क्स ले पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले एक से लेकर छः तक में चार विकल्प हैं, हमें सही विकल्प चुनना है। देखिए पहला प्रश्न, यदि तीन एक्स माइनस चार ब्रैकेट में है चौंसठ माइनस एक्स बराबर दस, तो एक्स का मान क्या आ जाएगा? हमें पहले क्या करना है, तीन एक्स माइनस चार का गुना करेंगे चौंसठ से और चार का गुना करेंगे माइनस चार एक्स से बराबर दस। एक्स एक्स संख्या को एक तरफ ले आएंगे, उत्तर क्या आ जाएगा हमारा, अड़तीस आ जाएगा। आपको सॉल्व करके भी दिखाया गया है ये आगे। देखिए अगला देखिए, एक चर वाले रैखिक समीकरण का होता है, हमेशा एक चर वाले रैखिक समीकरण का केवल एक ही हल होता है, तो ए उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, बट्टा प्रतिशत एक वस्तु के अंकित मूल्य पर परिकलित किया जाता है। यहाँ पे बाकी ऑप्शन लिखना भूल गए, इसका उत्तर अंकित ही होगा। अगला है, एक बहुपद में चरों के घातांक सदैव कैसे होते हैं? हमेशा ऋणोत्तर पूर्णांक होते हैं, सी उत्तर हो जाएगा। अगला है, एक पदी और द्विपदी का गुणनफल, मतलब कि एक पदी क्या हो गया एक्स, द्विपदी क्या हो गया एक्स स्क्वायर, दोनों का गुणनफल कैसा होता है, त्रिपदी होता है, उत्तर त्रिपदी हो जाएगा। अगला है, दो की घात सात का गुणन प्रतिलोम क्या होगा? गुणन प्रतिलोम दो की पावर सात, तो हमें ऐसी से इसको गुना करना है कि बराबर में एक आ जाए। गुणन प्रतिलोम का मतलब होता है बराबर में एक आना चाहिए, तो इसका गुना किससे करें कि ये कट जाए, पूरा भाग हो जाए इसका और बराबर में हमें एक मिल जाए। तो दो की घात सात, एक बट्टे दो की घात सात, एक बट्टे दो की घात सात को कैसे लिखते हैं? इसको दो की घात माइनस सात भी लिखते हैं। दो की घात माइनस सात बटे बराबर क्या हो जाता है हमारा? एक बटे दो की घात सात होता है। तो उत्तर क्या आ जाएगा? हमारा उत्तर आ जाएगा ए। अब है हमारे लघु अति लघु, जो कि दो मार्क्स के हैं। निम्न का गुणन प्रतिलोम ज्ञात करना है। गुणन प्रतिलोम मैंने बताया था अभी, बराबर में एक आना चाहिए। तो माइनस का ग्यारह बटे आठ है, इसको किससे गुना करें? आठ, माइनस के आठ बटे ग्यारह से। देखिए आठ से आठ कट जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा, बराबर में एक आएगा। इसका गुणन प्रतिलोम क्या आ जाएगा हमारा? माइनस का आठ बटे ग्यारह। अगला है, एक्स में से आठ को घटाने पर परिमाण कितना प्राप्त हो रहा है? दो। तो x का मान क्या होगा? देखिए x में से आठ को घटाया, परिणाम क्या आया? दो। तो x बराबर क्या हो गया? आठ को इधर ले जाइए बराबर के तरफ तो दस आ जाएगा, तो x बराबर दस उत्तर हो जाएगा। अगला है, एक पासे को फेंका गया, उसके दो के गुणज प्राप्त करने की प्रायिकता क्या होगी? दो के गुणज, एक पासे को फेंका गया, एक पासे में कितनी संख्या होती है? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। सम दो के गुणज, दो के गुणज क्या हो गए? दो, चार और छः। तो जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है, प्रायिकता कितनी हो सकती है? कुल प्रायिकता तीन है, सॉरी प्रायिकता तीन है और कुल कितनी हो जाएंगी? छः। तो तीन बट्टे छः मतलब कि एक बट्टे दो। आपको इस प्रकार करना है, तीन बट्टे छः बराबर एक बट्टे दो उत्तर हो जाएगा। अगला है, अड़सठ स्क्वायर में इकाई के स्थान पर क्या होगा? अड़सठ स्क्वायर इकाई का देखना है हमें। देखिए आठ का स्क्वायर हो रहा है तो आठ को आठ से गुना करेंगे कितना आ जाता है? चौंसठ। इकाई के स्थान पर क्या आएगा? हमेशा चार आएगा, तो चार उत्तर हो जाएगा। आपको इस प्रकार करके देखना है, बताना है कि आठ गुना आठ करने पर चौंसठ आता है, तो चार क्या है? इकाई का स्थान रखने वाली संख्या है। अगला है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा हमें एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस एक पूर्ण घन है या नहीं बताना है। तो आइए देखते हैं। देखिए पूरा सॉल्व्ड है ये, आप देख सकते हैं, पूरा सॉल्यूशन करके आपको बताया गया है। ग्यारहवां प्रश्न हम देख रहे थे कि एक सात दो आठ का हमें अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा बताना है कि वह घन है या नहीं है। तो दो से करेंगे, फिर दो से, फिर दो से, इसी प्रकार जब तक होता जाएगा तो करते रहेंगे जब तक एक ना आ जाए। तो हमें संख्या क्या प्राप्त हो जाएगी? दो गुना दो गुना दो, दो गुना दो गुना दो, तीन गुना तीन गुना तीन। हमें क्या बताना है? घन बताना है। तो प्रत्येक तीन में से एक संख्या ले लेंगे, एक ले ली, इसमें से एक ले ली, एक में से एक ले ली, तो सभी पूरी हो गई। गुना कर देंगे तो ये क्या हो गया? बारह का हो गया। ग्यारहवें प्रश्न का किसका घन है ये? एक सात दो आठ बारह का घन है, पूर्ण घन है। अब हमें बताना है सौ के घन में कितने शून्य होंगे। मतलब क्या पूछ रहा है ये, सौ गुना सौ गुना सौ। घन का मतलब क्या होता है, एक ही संख्या को तीन बार गुना करना है उसी संख्या से। तो कितने शून्य हो गए देखिए, गुना करेंगे दो शून्य, ये चार और ये छः, तो छः शून्य होंगे। अगला देखिए, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई दे रखी है हमें आयताकार डब्बे की, हमें आयतन बताना है। आयत का आयतन कितना होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। आयताकार डिब्बा है, आयताकार डिब्बे एक क्या हो गया, घनबाकार हो गया, जिसको क्या बोलते हैं हम, घनबाकार। घनबाकार डब्बे का आयतन होता है लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई। तो क्या हो जाएगा, दो एक्स गुना तीन वाई गुना चार जेड। तो दो तिया छः चौक चौबीस, एक्स वाई जेड उत्तर आ जाएगा आपका। नीचे आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा पूरा प्रॉपर। देखिए यहाँ पर घनबाकार लिखना है आपको, आयत का नहीं, घनबाकार का आयतन एल बी एच होता है, लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, L B H length breadth और हाइट होता है, गुना करेंगे चौबीस एक्स वाई जेड आ गया। अगला देखिए, यदि पाँच ए प्लस बी तीन बराबर पैंसठ है तो ए बी का मान क्रमशः क्या होगा। ए बी का मान निकालना है हमें, तो ए बी का मान क्या हो जाएगा, ए बराबर दस बी बराबर पाँच रखेंगे तो पैंसठ आएगा। अगला देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह। अब ये सभी चार मार्क्स के प्रश्न चालू हो गए हैं, आपको ये सभी प्रश्न करने हैं बच्चों, ध्यान से इनकी प्रैक्टिस करनी है, आपका काफ़ी अच्छा मैथ्स हो जाएगा। मैं एक एक प्रश्न को डिटेल में समझा रहा हूँ। माइनस का पाँच बट्टे छः है और सात बट्टे आठ के बीच में पाँच परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। आइए देखते हैं। देखिए माइनस का पाँच बट्टे छः है और सात बट्टे आठ, तो जो नीचे वाली संख्या होती है उन्हें हम बराबर करने की कोशिश करते हैं पहले। तो नीचे क्या है, छः और आठ, तो हमें इनको बराबर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, छः और आठ का समीपम जो लसप कितना आ जाएगा चौबीस। तो हमें दोनों पहाड़ों में चौबीस आता है, तो हम चौबीस बनाने की कोशिश करते हैं। तो छः को चौबीस बनाने के लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे चार से गुना, और आठ को चौबीस बनाने के लिए ऊपर नीचे तीन से गुना, दोनों में बराबर होनी चाहिए संख्याएँ। तो क्या आ जाएगा, माइनस का बीस बट्टे चौबीस और ये कितना आ गया इक्कीस बट्टे चौबीस। अब हमारे पास एक पूरी रेंज बन गई कि माइनस के बीस बट्टे चौबीस और इक्कीस बट्टे चौबीस के बीच में जितनी भी संख्याएँ हैं उनमें से हम कोई भी पाँच संख्या लिख सकते हैं।
काफ़ी सारी हो गई, हमें पाँच ही लिखने हैं तो हमने पाँच लिख दिए हैं। इसके अलावा आप और भी बीच में से कुछ भी लिख सकते हैं। अगला देखिए, तीन क्रमागत सम संख्याओं का योग है अड़तालीस, इनमें से सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। तीन क्रमागत सम संख्याओं का बोल रहा है तो क्या हम मान लेते हैं तीन क्रमागत संख्याएँ x, x प्लस दो और x प्लस चार होगी। प्रश्नानुसार क्या है, इनका योग अड़तालीस है, कितना बन गया तीन एक्स प्लस छः बराबर अड़तालीस। तीन एक्स बराबर क्या आ गया, अड़तालीस माइनस छः बयालीस, तो एक्स बराबर कितना हो गया बयालीस बट्टे तीन मतलब कि सोलह। सबसे बड़ी संख्या क्या है, एक्स प्लस चार, सोलह में चार जोड़ देंगे बीस आ जाएगी, तो मतलब सबसे बड़ी संख्या क्या थी, बीस। अगला देखिए, वह न्यूनतम पूर्ण वर्ग ज्ञात कीजिए जो कि तीन चार पाँच छः से विभाज्य है। तीन चार पाँच छः से विभाज्य है तो इसके लिए हमें लसप लेना पड़ेगा इनका। जैसे ही आप इनका लसप लेंगे तो हमें एक क्या संख्या प्राप्त होगी, दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच। तो हमें पूर्ण वर्ग बनाना है इसे, तो दो गुना दो का एक जोड़ा बन गया, तीन का जोड़ा बनाने के लिए एक तीन चाहिएगा, पाँच का जोड़ा बनाने के लिए एक पाँच चाहिएगा। तो अब वही हम करेंगे, इसको तीन से गुना, इसको पाँच से गुना कर देंगे। अब देखिए पूरा बन गया, गुना करेंगे तो नौ सौ आ जाएगा उत्तर। अगला है दो व्यंजकों का गुणनफल x की घात पाँच प्लस x की घात तीन प्लस एक्स है। यदि इसमें से एक हमें दे रखा है x square plus x plus एक, तो दूसरा व्यंजक ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, एक तो दे रखा है तो इसमें भाग लगा देंगे अगले जो हमें निकालना है उसका। तो मान लेते हैं हम पी एक्स दूसरा व्यंजक है, तो गुना करने पर गुणनफल क्या प्राप्त हो रहा है ये, तो पी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स घात पाँच प्लस एक्स घात तीन प्लस एक्स भाग x square plus x plus एक। अब भाग लगाने का तरीका देखिए, पहले लगाया एक्स घात तीन से, एक्स घात तीन से हम इसको गुना करेंगे तो एक्स घात पाँच प्लस एक्स घात चार प्लस एक्स घात तीन। अब देखिए माइनस हमेशा जब भी हम करते हैं माइनस होता है तो माइनस करते ही सारे चेंज हो जाते हैं, साइन जितने भी होते हैं प्लस का माइनस प्लस माइनस का प्लस हो जाता है। तो ये दोनों कट गए और एक्स घात तीन और एक्स घात तीन देखिए माइनस का है, माइनस प्लस कट जाएंगे, बचेगा क्या एक्स घात, ये एक्स बच गया और माइनस का एक्स घात चार। फिर एक्स स्क्वायर से गुना करेंगे, इसी प्रकार हम करेंगे जब तक कि शून्य ना आ जाए। शून्य आते ही मतलब कि एक संख्या क्या प्राप्त हुई हमें, एक्स की घात तीन माइनस एक्स की घात दो प्लस एक्स, तो पी एक्स बराबर हमें क्या प्राप्त हो गया ये। अगला देखिए अठारह तक हमने कंप्लीट कर लिए हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस है, हमें सत्यापित करना है।
तीन एक्स प्लस पाँच वाई ब्रैकेट हमें होल स्क्वायर लग रहा है, माइनस तीन एक्स वाई, तीस एक्स वाई बराबर नौ एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस वाई स्क्वायर। हम एल एच एस ले लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड, इसको हम इसके बराबर करेंगे। आप इसको इसके बराबर भी कर सकते हैं, लेकिन ये इजी है करना, इसलिए इसको करेंगे। इसको खोलेंगे हम किससे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला है, A square plus B square plus two A B, वो फॉर्मूला लगाया। तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो ए बी, दो गुना तीन एक्स प्लस पाँच वाई गुना पाँच वाई प्लस बी का स्क्वायर मतलब कि पाँच वाई का स्क्वायर माइनस तीस एक्स वाई। सॉल्व करेंगे, कितना आ गया, नौ एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस वाई स्क्वायर, जो कि आर एच एस के बराबर है, मतलब कि सत्यापित हो चुका है। अगला प्रश्न है बीसवा, सरल करनी है हमें, संख्या दे रखी है, फॉर्मूला क्या लगेगा इसमें बच्चों, देखिए माइनस दो है, यहाँ पे माइनस दो है। जब ए ए बराबर होता है और एम आर एन हमें अंतर आता है तो एम प्लस एन हो जाता है ए बराबर, तो इन दोनों को हम गुना कर देंगे तो माइनस दो की पावर क्या आ जाएगा, तीन प्लस सात, क्या बन गया, माइनस दो की पावर दस, और नीचे क्या बच गया, तीन गुना, और यहाँ पे चार है, इसको दो स्क्वायर लिख सकते हैं, स्क्वायर एम बराबर एम और ब्रैकेट के ऊपर एन होता है तो एम गुना एन हो जाता है, तो ये क्या बन गया, दो स्क्वायर था, इसकी पावर छः है, तो इसको खोलने पर क्या हो जाएगा, दो की पावर बारह, ये गुना हो जाते हैं, यही बताया है इस इसके माध्यम से। तो अब क्या हो गया, यहाँ पे भी दो की पावर बारह है, यहाँ पे दो की पावर दस है, इसको पहले सॉल्व करेंगे तो अगर भाग में होता है और ए सेम होता है तो एम माइनस एन हो जाता है, तो दस माइनस बारह हो जाएगा माइनस दो, तो दो की घात माइनस दो बट्टे तीन, दो की घात माइनस दो मतलब कि ये बट्टे में चला जाएगा, जैसे कि इसमें दिखाया गया है, दो स्क्वायर एक बट्टे बारह उत्तर आ जाएगा। अगला है नीचे दिए गए आलेख में सभी अक्षरों के निर्देशांक हमें ज्ञात करने हैं। देखिए निर्देशांक ये क्या है, ए, ये कितने पे है, पहले x का लिखते हैं निर्देशांक, फिर y का लिखते हैं। X में जीरो है, y पे क्या है, साढ़े सात, तो आपको इस प्रकार लिखना है, बता देता हूँ मैं। देखिए ए का हो जाएगा जीरो साढ़े सात, बी का चार पाँच, सी का सात पॉइंट पाँच और दो पॉइंट पाँच, डी का ग्यारह जीरो, ई का चौदह पॉइंट पाँच छः पॉइंट पाँच, एफ का हो जाएगा अट्ठारह नौ पॉइंट पाँच। आपको बिल्कुल इसी प्रकार से लिखना है।
जैसे कि निकालना ही बता देता हूँ मैं आपको, ए का बता दिया था, बी का देखिए, बी देखिए पहले एक्स, ये होती है एक्स, देखिए एक्स लिखा हुआ है, ये वाई है। पहले एक्स के निर्देशांक लिखते हैं। एक्स देखिए कितने पे है, चार पे, वाई कितने पे है, पाँच पे, तो बी का निर्देशांक क्या आ गए, बी बराबर चार कौमा पाँच। इसी प्रकार हमने सभी निकाल लिए हैं, आप देख सकते हैं नीचे। अगला देखिए, यदि समीकरण दे रखा है हमें एक पी गुना पी कितना आ रहा है, क्यू छः, यहाँ पे क्यू माइनस पी क्या है, तीन, तो पी और क्यू का हमें मान ज्ञात करना है। आइए देखते हैं, बिल्कुल सिंपल है। देखिए ये समीकरण देख रहा है और ये समीकरण दे रखा है। अब यहाँ पे देखिए, आप P गुना P करेंगे, यहाँ पे गुना है, P गुना P करने पर क्या आ रहा है यहाँ पे छः, तो छः कब आ सकता है यह आपको दिमाग लगाना है। या फिर तो यहाँ पे चार गुना क्या हो, छः लाना है हमें, या फिर तो चार गुना चार हो, या फिर छः गुना छः हो। जब भी छः आ सकता है, बाकी छः नहीं आ सकता। तो हमने वही लिखा है, प्रश्न अनुसार हमें क्या पता लगा, P बराबर या तो चार होगा अथवा छः होगा। पहले हम चार को लिखेंगे, अगर चार करते हैं हम इस फॉर्मूले में तो Q कितना आ रहा है, माइनस चार बराबर तीन, तो Q कितना आ रहा है, सात। तो ये पॉसिबिलिटी नहीं हो रही है, ये प्रश्न पर लागू नहीं हो रहा है। तो P बराबर क्या आ जाएगा, छः। अगर छः करेंगे, छः होगा तो Q कितना आ जाएगा, नौ, जिससे कि ये पूरा प्रश्न सॉल्व हो रहा है। तो इसलिए P बराबर छः और Q बराबर नौ उत्तर होगा। अगला देखिए, अब है प्रश्न नंबर तेईस, छः मार्क्स के प्रश्न है ये। किसी समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस में पी दे रखा है और क्यू दे रखा है, समद्विभाजक परस्पर ओ पर मिलते हैं, तो हमें कोण पी ओ क्यू ज्ञात करना है। देखिए ओ पी और ओ क्यू क्रमशः दे रखे हैं हमें, समद्विभाजक है तो आधे आधे हो जाएंगे, तो ओ पी क्यू क्या आ जाएगा, आधा पी, और ओ क्यू पी क्या आ जाएगा, आधा क्यू। अब हम त्रिभुज पी ओ क्यू में देखते हैं, पी ओ क्यू में क्या मिल रहा है, तीनों कोणों को लिखेंगे प्लस करके 180 डिग्री का कोण होता है हमें पता है, और हमें ज्ञात क्या करना है, पी ओ क्यू ये ज्ञात करना है, और हमने ये दोनों निकाल लिए हैं, ये आधा पी है ये आधा क्यू है। सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा, 180 में से घटाएंगे, आधा कॉमन ले लिया, P plus Q, P plus Q हमें पता है कितना है, 180 डिग्री का, तो ये आधा कितना हो गया नब्बे, तो 180 में से नब्बे गए तो नब्बे, ओ पी क्यू भी कितना आ गया नब्बे।
अगला देखिए प्रश्न, किसी फैक्ट्री में तीस श्रमिक साप्ताहिक मजदूरी पर काम कर रहे हैं, तीस मजदूर हैं और उनको साप्ताहिक मजदूरी इस प्रकार रूपों में दी गई है। तो वर्ग अंतराल 800, 810 मतलब दस दस का हमें अंतराल लेते हुए मिलान चिन्ह और बारंबारता सारणी बटन सारणी बनानी है। बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा एग्जाम पूछा जाता है। तो हमें अंतराल लेना है दस दस का, तो 800 से स्टार्ट करेंगे अंतराल, आठ नौ सौ तक लेंगे। अब हम देखना है 800 और 810 के बीच में कितनी संख्याएं हैं। देखिए ये 810 है, एक, इनके बीच में 806 आ गई और 808। 810 को नहीं लेंगे, हमें बीच का वर्ग अंतराल लेना है। तो कितनी हो गई देखिए, 804, 808 और 806, तीन हो गई। तो तीन मिलान चिन्ह बनाएंगे, बारह बारह तक तीन हो गई। अब 810 से लेके 820, 810 हो गया। इसी प्रकार से 812 हो गया, दो हैं, दो लिख दिया, बारह बारह दो हो गया। इसी प्रकार आपको सभी करने हैं, इनका योग कितना आ जाएगा तीस। ये बारह बारह बटन सारणी है और मिलान चिन्ह दोनों हैं, इस प्रकार से आपको करने हैं ये। अगला देखिए प्रश्न नंबर पच्चीस है, ये भी छः मार्क्स का है। रुपये अड़तालीस हज़ार का आठ परसेंट वार्षिक ब्याज दर से एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज हमें ज्ञात करना है, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित किया जाता है। तो मूलधन पता है हमें, दर पता है कितनी है, आठ प्रतिशत है, और समय पता है क्या है, एक प्रतिशत। तो ब्याज क्या है, अर्धवार्षिक पर संयोजित है। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ए बराबर पी ब्रैकेट में एक प्लस आर बट्टे दो सौ की पावर दो एन। अड़तालीस हज़ार हमें दे रखा है प्रिंसिपल, मतलब कि मूलधन। एन हमारा एक वर्ष है, एक वर्ष दे रखा है हमें। सभी वैल्यू को पुट कर देंगे, उत्तर कितना आ जाएगा, इक्यावन हज़ार नौ सौ सोलह पॉइंट अस्सी। अब हमें चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है तो ए माइनस पी होता है फॉर्मूला, इसमें से मूलधन को घटा देंगे, कितना आ जाएगा, तीन हज़ार नौ सौ सोलह पॉइंट अस्सी। अंतिम प्रश्न है, नीचे दिए गए आलेख एक दिन में विभिन्न समय के रिकॉर्ड को दर्शाता है। तो हमें नीचे कुछ प्रश्नों के उत्तर देने हैं। देखिए ये भी इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछे जाते हैं प्रश्न है। इस आलेख को देखिए तथा निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रातः आठ बजे क्या तापमान है? देखिए आठ बजे क्या तापमान है, आपको देखना है। ये आठ बजे हैं और तापमान क्या है, ये रहा। तो ये क्या है, छः के बाद क्या आएगा, सात, सात डिग्री उत्तर हो जाएगा इसका। देखिए मैंने नीचे बताया भी है।
ये रहा, सात डिग्री। इसी प्रकार से किस समय पर तापमान तीन डिग्री है? तीन डिग्री देखिए कहाँ पर है, तीन डिग्री यहाँ है, तीन डिग्री। कितने बजे? छः बजे, छः ए एम उत्तर हो जाएगा अगले वाले का, दूसरे का। किस घंटे तापमान में गिरावट हुई है? देखिए तापमान में गिरावट, पहले चार था फिर तीन हो गया, गिरावट हुई है, कितने बजे हुई है? छः बजे, इसका उत्तर भी छः बजे आ जाएगा तीसरे का। अगला देखिए, प्रातः सात और दस बजे के बीच में तापमान में क्या परिवर्तन हुआ है? सात और दस के बीच में सात बजे था पाँच डिग्री और दस बजे था आठ डिग्री, तो आठ माइनस पाँच कर देंगे, मतलब कि तीन डिग्री सेल्सियस का परिवर्तन हुआ है। अगला है किस घंटे तापमान अचर रहा है? अचर मतलब चेंज नहीं हुआ है, तो नौ बजे, देखिए आठ बजे भी सात डिग्री था, नौ बजे भी सात डिग्री है, दोनों जगह सेम है। आप इस प्रकार से करना है आपको, नौ बजे उत्तर हो जाएगा। तो बच्चों ये था हमारा पूरा डिटेल में पेपर। इसी प्रकार हम अन्य भी करते रहेंगे, इसी प्रकार हम और भी मॉडल टेस्ट पेपर लेके आएंगे आपके लिए, ताकि आप पूरे में से पूरे नंबर ले पाएँ। आपको उन जलसाजी में नहीं फंसना है कि कई सारे यूट्यूबर्स में लिखा हुआ आ रहा है यही पेपर आएगा, यही पेपर आएगा। आपके बोर्ड होंगे बच्चों, आपको पेपर अभी तक तो नहीं आया है, अगर आएगा तो उपलब्ध करा दिया जाएगा, लेकिन अभी तक नहीं आया है। ये बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस और लेटेस्ट अंकों के साथ में आपके लिए लेकर आए हैं। इसी प्रकार अन्य भी करते रहेंगे। इस जुड़े रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।